वाट्सप गाईज आज हम देखने वाले हैं मोदी जीज मास्टर स्ट्रोक फोर 2024 नितिश जॉइन्स एंडिये दाशाम शर्मा शो चैनल से वीडियो है वीडियो होगी काफे इंटरस्टिंग दिखते हैं क्या कुछ है मास्टर स्टोक अब तक सबको पता ही है वैसे तो लेकिन वीडियो इंटरस्टिंग होगी पर देखते क्या कुछ पॉइंट्स कवर करें और हलका जो रोश्ट रहता न तो 2024 के एलेक्शन चैलेंज को जीतने के लिए opposition parties ने एक नया गड़ बंधन निकाला है मार्कटी India Alliance 28 opposition parties had come together earlier this year to form the Indian National Developmental Inclusive Alliance अच्पाः, can you challenge India? Bihar Chief Minister Nithish Kumar is likely to be appointed as convener of the Indy Block हम लोग जो है सक्ता से बे रखा ले लोगो को करें मुह से सूपारी निकाल के बात कर रहे है गोल ये है के कई parties का ये Alliance साथ में मिलकर ताकतवर हो और BJP को 2024 में हरा सके लेकिन अफसोस शुरू होने के साथ-साथ ही election के अल्मोस तीन महीने पहले इस Alliance के हाला ठीक नहीं लग रहे India Gatwandhan तूटके कगार पर इसको तार-तार कर दिया है ये देखके कसम से मुन्ना भाई MBBS का एक सीन याद आ जाता है लेकिन ये हुआ क्यों? क्यों अल्रेडी इंडी अलाइन्स में धरारे आ रही हैं? और इंडी अलाइन्स के 2024 एलेक्शन्स में सबसे बड़े क्या चैलेंजिस हैं? आईए आज के वीडियो में जानते हैं हलो हलो और शाम शर्मा शो के इस एपसोड में आपका बहुत-बहुत स्वागत है मैं हूँ सेकलरिजम का CEO शाम शर्मा और आप सब को सेकलर प्रणा तो देखे पहले समझते हैं कि ये गड़बंदन क्यों मनाया गया? देखे सिंपल सी बात है पिछले 10 सालों में बीजेपी की जो गवर्मेंट है वो strength to strength जा रही है लोगों को लगा कि 2019 में 2014 के मुकाबले में बहुत anti-incumbency रहेगी लेकिन 2019 के elections में बीजेपी का vote share almost 38% था और पूरे NDA गड़बंदन का 45% रहा था तो anti-incumbency के बजाए almost pro-incumbency हो गई 2014 से भी जादा CTI 2019 में बीजेपी को ऐसा क्यों हुआ? देखे एक बड़ा reason तो ये है कि एक तरफ एक ऐसे politician है जिनका political IQ MTV Roadies के contestant के बरावर है और दूसरी तरफ है Modi 10 साल तक पावर में रहने के बावजूद Prime Minister Modi की popularity अभी भी बढ़ ही रही है वो इस समय पर दुनिया के सबसे लोगप्रिय वर्ल लीडर है He is the most popular world leader for a reason He is unbelievable visionary Indian Prime Minister Narendra Modi has yet again emerged as the most popular leader in the world as per the US-based consortancy firm Morning Consort Yes इसका मतलब Modi जी को सिर्फ मेलोनी ही नहीं बलकि पूरा भारत भी प्यार करता है और आप देखे कि पिछले कुछ सालों में EJP की गवब्मेंट ने कई समस्याओं को फेस किया है चाहे महंगाई की प्रॉबलम हो, डीमानिजेशन हो CEA के प्रोटेस हो, COVID-19 की महामारी हो, फामर्स प्रोटेस हो, पाकिस्तान का आतंकवाद हो या चाइना का अग्रेशन हो लेकिन इतनी बड़ी-बड़ी प्रॉबलम्स का सामना करने के बावजूद इंडिया टुडे के एक सर्वे के मताबिक, 72% लोगों का ये मानना है कि मोधी गर्मेंट ने पिछले 10 सालों में अच्छा काम किया है कि राहूल गांधी का जो पॉलिटिकल वनवास है वो श्रीराम के वनवास से भी लंबा होने वाला है अब देखे राहूल गांधी और श्रीराम में बहुत सारे डिफरेंसे हैं और दोनों के वनवास में भी बहुत सारे डिफरेंसे हैं सबसे बड़ा तो कि श्रीराम का जो वनवास है वो voluntary था जनता बहुत चाहती थी कि वो राजा बने लेकिन उन्होंने चूज किया कि वो अपने पिता का आदेश मानेंगे अपनी मर्जी से राजगद्धी छोड़ी और वनवास चले गए राहुल गांदी का जो political वनवास है वो involuntary है बिचारे बहुत चाहते है राजगद्धी पर बैठना लेकिन जनता बैठना ही नहीं देते तो बीजेपी की इतनी strong performance की वज़े से opposition parties को ऐसा लगता है कि अगर वो साथ में मिल जाएं तो उनके जो अलग-अलग votes है वो भी consolidate हो जाएंगे और इनको consolidate करके बीजेपी को हराया जा सकता है बैंगलोर में इस alliance की जब meeting हुई थी तो उन्होंने सारे parties के votes को जोड़ा और कहा कि वो मिला कर उनका around 38% vote share है जो की बीजेपी के बराबर है और इसलिए ये alliance बनाई गई है जिसमें around 28 parties है जैसे की Congress, आम आदनी पाटी, DMK, बेंगौल की TMC, जम्मो एन कश्मीर की National Conference, जारखंड की JMMM, बिहार की RJD, UP की समाजवादी पाटी, etc. अब तक गडबंदन की चार meetings भी हो चुकी है इन मीटिंग्स के दौरान काफी बाते की जा रही थी कि BJP को इस बार कड़ाके की टकर मिलने माली हैं इन दक्षुन के दुर्ग करनाटप के बंगलूरू में देखने को मिली जहां विपक्ष की 26 पार्टी एक मज़ पर साथ नज़र आई प्रपोजिशन ब्लॉक मेट इन नुडेली फॉर्थ तार्प लिडर्स दिस्कास्टेजी टिफीट प्राम मिनिस्टर नरेंजर मोदी लेड भारतिय जरता पार्टी गवर्मेंट लेकिन देखिए प्रॉब्लम यह है कि इस तरह के गड़बंदन को सक्सेस्फुल बनाना ओन पेपर काफी असान लगता है लेकिन रियालिटी बिलकुल अलग है बिलकुल वैसा ही कि जब आपको लग रहा था कि भाई बहुत लोग इन्वेस्ट कर रहे हैं मैं भी इन्वेस करके पिता जी ने लात मार के घर से बाहर भी निकाल दिया और वारन बफेट की जगा आप पेटी कोट बाबा बन गया है उसी की तरह इस गड़बंदन को भी सक्सेस्फुल बनाना और जोड कर रखना रियालिटी में काफी मुश्किल है देखिए बेसिकली जैसे ही यह इनिशली जब इंडिया ब्लॉग की मीटिंग से भी जल्दी निकल गए और प्रेस कांफरेंस में भी नहीं अपियर हुए बात ये थी कि नितीश जी खुद बनना चाहते थे इंडिय अलायंस के प्राइम मिनिस्टर के फेस आरजेडी भी उनकी केंडिडिसी को सपोर्ट करना चाहती थी अब आफ सोच रहे होंगे कि नितीश और लालु यादव इतने पुराने दुश्मन है लालु यादव नितीश को क्यों सपोर्ट करेंगे अब देखिया लालु यादव जी लंबा सोचते है लालु यादव जी बहुत टैलेंटेड आदमी है एक डेकेड के अंदर अंदर एक स्टेट को पूरी तरह से डुबा देना बैंकरफ्ट कर देना उस टेट के नाम को बेसिकली एक गाली बना देना उसके लिए भी टैलेंट चाहिए होता है लालु जी को पता था कि अगर नितीश कुमार जी सेंटर में चले गया प्राइम मिनिस्टर बन गया तो बिहार क के लिए क्या करना उसके बारे में हम सोचे कोन प्राइम मिनिस्टर बना यह बाद में की बात है बेसिकली वह कह रहे थे कि पहले गाउं बसा लेने दो उसके बात भी लोगा उसके उपर से यह यह जो नौर्थ वरसे साउथ का प्रोपगेंड़ करती है उसके अंदर खुद हो ही रहा है तो अखिलेश यादव कैसे पीछे रह सकते हैं जब ममता बैनर जी को इंडी अलाइंस में इन्वाइट किया जा रहा था उस बात से अखिलेश यादव बिल्कुल खुश नहीं थे अखिलेश यादव ने तो कॉंग्रेस को इतना बोल दिया कि आप या तो ममता जब आप इन्वाइट यादव के गले नहीं उतर रहे थे अखिलेश यादव यह भी कह रहे थे कि भाईया यूपी में इंडी अलाइंस की जो भी स्टाटेजी होगी वह अखिलेश यादव करेंगे और किसी के पास रिसाइड करने का हक नहीं और इतना काफी नहीं था तो प्रेस के सारे क्लेम्स को बेबुनियाद बताया और कॉंग्रेस को ही अटैक करना शुरू कर दिया प्रकाश अम्बेडकर जो की बाबा सहाव अम्बेडकर के ग्रैंट सन है उनका कहना है कि इंडी अलाइंस खतम हो चुका है महाराष्ट्रा में भी ऑपोजिशन गडबंदन अच्छी हालत में नहीं है और अब तो ममता दीदी भी कॉंग्रेस पर ताने मार रही है एक जन सभा को संबोधित करते हुए बन अच्छी ने कहा कॉंग्रेस तीन सो में से चालीस सीट भी जीत पाएगी या नहीं यार ये अपना अलायंस तो जोड के रखनी सकते हैं इंडिया को जोडने की बाते करते रहते हैं भारत जोड़ो यात्र निकलते रहते हैं जिसने स्टेट में इलेक्शन पाँच बार लड़ा है लेकिन मुख्यमंतरी नौ बार बना है कुछ लोग नितीश कुमार पे जोक मार रहे हैं कि नितीश कुमारे कैसे चीफ मिनिस्टर है जो चीफ मिनिस्टर रहते समय चीफ मिनिस्टर के पद से रिजाइन करते हैं ताकि वो चीफ मिनिस्टर बने रह सके National Conference के उमर अब्दुल्ला ने भी इंडिया अलाइन्स की बुरी हालत के लिए पूरा का पूरा ब्लेम कॉंग्रेस के उपर डाल दिया देखा जाए तो अफसोस की बात यह है कि आज इंडिया अलाइन्स की थोड़ी हालत पतली है थोड़े अंध्रूनी जवरे जो है वो देखने को मिल रहे है जो शायद नहीं होने चाहिए इस भसर को यह लोग अलाइन्स बोल रहे हैं यह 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 लोग अलाइन्स उसी तरह है तो देखें इंडिया अलाइन्स इतना स्ट्रगल इसलिए कर रही है क्योंकि इस अलाइन्स के सामने कुछ बहुत क्लियर चैलेंजेज हैं फॉर एग्जामपल पहला बड़ा चैलेंज यह है कि इस अलाइन्स में बहुत सारे इगो क्लैशेज नहीं करते दूसरी बड़ी प अगर आप हिमाचल को देखें बीजेपी और कॉंग्रेस में सीधा मुकाबला है कॉंग्रेस किसके लिए सीट छोड़ेगी राजस्तान के साथ भी सेम हाला थार कॉंग्रेस क्यों चोड़ेगी दूसरे पार्टीस के लिए सीट है पंजाब और दिल्ली में आमादनी या गौर्णवाना या किसी और अन्य दल को देंके कोई कोई अपना वोर्ट भरबाद नी करेंगे बिहार में तो नितीश कुमार अब लग रहा है अब वो अगले साल ही बीजेपी को दोखा देंगे इस साल तो इंडिये के साथ ही रहेंगे नौर्थीस में बीजेपी का जीतना लगभख पका है नौर्थीस में कैसे होगी सीट शेरिंग मध्यप्रदेश में भी बीजेपी और कॉंग्रेस के बीच का मुकाबला है मध्यप्रदेश में क्यों छोड़ेंगी कॉंग्रेस दूसरे के लिए सीटे महारास्ट्रा में कैसे होगी seat sharing कैसे decide करेगा Congress और उद्धा ठाक रहे हैं करनाटका में कैसे होगी seat sharing और बोर इंपोर्टन्टली तमिल नाडू जैसे states में DM क्या छोड़ेगी किसी के लिए seat है करला में क्या Communist जो हैं वो Congress के लिए seat है चोड़ेंगे बेंगॉल में त्रिणमूल Congress Congress और Communist Parties के बीच में जानी दुश्मनी है क्या छोड़ेगी त्रिणमूल Congress बाकी पार्टीज के लिए seat हैं तो अभी seat sharing के मामले को लेकर ही इंडी Alliance अल्रेडी कोलाप्स कर रही है एक और बड़ा मुद्दा है जो एक बहुत बड़ा challenge है इंडी Alliance के सामने और वो है कि इंडी Alliance के पास कोई clear policy plan नहीं है clear मुद्दे नहीं है जो कि BJP के पास है इंडी Alliance चिलाती रहती है कि भई हमारी policy है हमारा election plank है कि हमको BJP को होटाना है देश को बचाना है, democracy को बचाना है भही ये को policy plan थोड़ी हो आप BJP का plan देखिए BJP बहुत clear parameters पर election लड़ रही है पहला parameter है political stability coalition politics में हमने देखा है इस देश में कभी कोई काम ही नहीं हो पाता कोई law ही पास नहीं हो पाता इंडिया के अंदर ही नहीं पूरी दुनिया में recognize किया जा रहा है कि इंडिया अब एक economic powerhouse बन रहा है most unprecedented transformation in the history of the free world is what India is going through today तीसरा parameter है infrastructure record speed से इंडिया में road or bridges की construction हो रही है 500 million toilets बनवाए गये हैं देश में 99% toilet coverage हुई है देश में internet connection और पानी का connection भी देश में बहुत तीजी से पहला जा रहा है चौथा parameter है social inclusion jam trinity का इस्तेमाल करके clear targeted programs हैं जिसमें की जो पिछडे हुए sections है हमारे देश के उनको भी देश की mainstream से जोड़ा जा रहा है उसके साथ साथ प्रधान मंत्री आवास योजना में घर बनवाए जा रहा हैं गरीबों के लिए उजवला योजना में free cooking gas connections दिये जा रहा है जंधन योजना में 400 million से जादा bank accounts open किये गए हैं बुद्रा योजना में small businesses को micro finance loans provide किये जा रहे हैं सवच भारत mission में इंडिया में sanitation को significantly improve किया जा रहा है आयुश्मान भारत scheme में 500 million से जादा citizens को health insurance दिया जा रहा है जो दुनिया का सबसे बड़ा health insurance scheme है digital India campaign में आप देखे कितने unprecedented तरीके से digital payments ने इंडिया में किस तरह से खरीद फरोख्त होती है किस तरह से business transaction होता है उसको revolutionize कर दिया है जिस समय पर इंडिया लाइंस नॉर्थ वर्से साउथ politics खेल रही है अपीजमन पॉलिक्स खेल रही है कास्ट में भारत को डिवाइड करने की politics खेल रही है उस समय पर बीजेपी की कोशिश है कि हिंदुत्व के बैनर में पूरे देश को जोड़ा जाए article 370 को एब्रोगेट किया गया जिसको पूरे देश ने सपोर्ट किया राममंदिर बनवाया गया जिसको पूरे देश ने सपोर्ट किया काशी विश्वनात कॉरिडोर बनवाया गया सिर्जिर्शिप अपेंडमेंट एक पास किया गया आगे काशी और मतरा को भी पूरा रीकलेम किया जाएगा P.O.K को वापस भारत में जोड़ने की बाते हो रही है जिसको पूरा देश सपोर्ट कर रहा है अगला B.J.P का परामरेटर है नाशनल सिक्यरोटी परामरेटर अटैक्स भी 2014 के का पैरेजन में बहुत कम हुए है आज कल भारत अटैक होने के बाद बैठा नहीं रहता घर में घुच के माता है पाकिस्तान को ही नहीं बलकि चाइना को भी टिट फो टैट दिया है इंडिया इंडिया के मोस्ट वांटेड लिस्ट पे जो आतंकवादी हैं उनको अन्नोन गनमेन लाइन से निपटा रहे हैं और इंडिया की दुनिया में रिस्पेक्ट भी बढ़ रही है तो इतने क्लियर परामेटर्स पर बीजेपी लड रही है जिन सारे परामेटर्स पर बीजेपी को इलेक्टोरल सक्सेस मिलता रहा है और इन परामेटर्स के कंपारिजन में आप देखिए इंडिया लाइन्स के पास क्या है अल्टरनेटिवस हर तरफ से अगर आप पॉलिसी वाइस देखें तो बीजेपी ने इंडिया लाइन्स को पीछे छोड़ा हुआ मैं तो कहता हूँ कि राहुल बाबा को आलू सोना की मशीन बनाने के बजाए धंकी पॉलिसी बनाने की मशीन इजात करनी चाहिए थी इनका गोल है कि पावर में आए अमीर बने और देश पर राज करते रहे हैं तो भारत के लिए क्लियर चॉइस है कि इस तरह की टूटी-फूटी जिनके पास कोई पॉलिसी मेशर नहीं है क्लियर और दूसरा चॉइस है प्राइम मिनिस्टर मोदी जो की हिंदुत्व के बैनर में देश को युनाइट भी कर रहे हैं और अपने पॉलिसी प्रोग्राम्स के तुरू भारत को एकनॉमिकली डिवेलप कर रहे हैं इंसर्ट्र पुरे देश के सामने और देश ने अबजर्व किया है चीजे देखी है चाहिए वह अगर चाहिए कुछ बॉर्डर पर करता तो मोदी जी का जाके सीधा मूतर जवाब देना चाहिए मैं डिफेंस मिनिस्टर का जवाब देना हो या फिर रिलिजियोशली भी जो चीज सच ह कि अबसे पहले सच का साथ दो लेकिन उसमें यह निए आज बना था ता इसका बनने की नीव ही खोखली है क्या है इसकी नीव है मोदी को हरा ना वो चोड़ो मोदी को हरा ना चोड़ो यह बता तो जिनके आपसे विचाटदार है इं मिलती जो जंगल के जितने वी जानवर है ना जो आपस में बिल्कुल कटा है मतलब इन यह वो सारे एक हो रहे और इससे भाएंकर चीज देश के लिए निवस्दे क्यों क्योंकि जब यह पताज सत्य में आगा ना मिली जूली सरकार बन गी तो इनकी अपने अपने हिजाब से चलने के लिए तो आठी यह लग्यार यह जाना रहा है यह एक दूसरे को मना रही होंगे एक चोटे से चोटा बिल पास होने कलिए थे भी अना कितने सो यह बढ़ रहे है बर्तो अब तो शोड़े दुनों में यह आपनी अपनी सीट बचा लग की जो इसको मिलती है और यह जैसे कर ना अब यह उस पर नेशनल लेवल पर शारी करने कुछिए कर रहे वह यहां सक्सेफुल नहीं वाला और आज का वोटर भी समझदार है और आज का वोटर न अपने वोट कीमत जानता है कि अगर स्टेट में चुनाव और तब किसको वोट देना अब सिर्फ नेश तब ही चीज़ बढ़ती यह गिए और अगर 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 एकोई आपको क्याता अ सलेंडर सस्ता दे अचांगे तो आपको बड़ना यहा इनंडेंग अज Neo प्षानगे मता रिंए अब यह जिन्को और ने थी भी किसी भी प省झा अचयी घरा उर नंगी तर्लियर निही minutes about म कि यह तो आप बिल्कुल ह्याज उपने आपको समझें और कि अब यह पी देखा है जो गार जितने भी वह ना पांच लाग तक का जो आज़ है जो बिल्कुल ह्यां बदलों कि यह उनको इलाज रचते है और सब को डिचिट लृह ना । इसमें कोह और वो निया कि कागच पे एंगुठा है या और फिल लगवान है आपको स्ट्रीम्लाइब्स का इसी पैसे लेते हैं तीन लाग करोड़ खाते थे एक पैसे ले ते जौरी 10 करोड कितने खाते थे जो इसी खेक बनायों इसमें पैसे आई भाशन सुनना मोदी काम ने रेक्ड क्या वालाभी विल्टे आप लोगों से कुछ विडियो कि विडियो मस्त नमज़ियादर इंट्रेस्टिंग और इस देश को आज कर जाब कर बोड क करने के जोर होते हैं ना कि सर्फ अंधभक्त बनने के लिए को कैई लोग जाते हैं कि मोढी को अंधभक्त हो गये लोग जो अनगा लिख रहा वो आज भी अंधभक्त ने को काम नी दिखा रहा